राधे राधे दोस्तों आज की वीडियो में हम माख मास महात्यम का 26 अध्याई से लेकर माख मास महात्यम का अंतिम अध्याई यानि की तीसवा अध्याई तक की कथा सुनेंगे 26 और 27 अध्याई प्रारंभ पतिक कहने लगा की हे प्रेत तुमने सारस के बचन किस प्रकार और क्या सुने थे सो किरपा करके कहिए प्रेत कहने लगा की इस बन में कुहरा नाम की नदी परवत से निकली है मैं घुमता घुमता उस नदी के किनारे पहुँचा और ठकावट दूर करने के लिए वहाँ पर ठर गया उसी समय लाल मुख और तीखे दातों वाला एक बड़ा बंदर व्रिक्ष से उतर कर जल्दी से वहाँ पर आया जहां एक सारस सोया हुआ था उस चंचल बंदर ने कई एक पच्छियों को देखकर उस सोय हुए सारस को दृड़िता से पैरों से पकर लिया और तो सब पच्छी उड़कर वहाँ से चले गए परंतु सारसी भै भीत होकर बिलाप करती हुई वही पर रुक गई नींद के दूर होने तथा भैसे नेत्र खोल कर सारस ने बंदर को देखा और मधुरवानी से कहने लगा हे बंदर तुम बिना अपराध मुझको क्यों दुख देते हो इस संसार में राजा भी केबल अपराधियों को ही दंड देता है तुम्हारे जैसे स्रेस्ट प्रानी किसी को पीरा नहीं देते हम अहिंसक और दूसरे के करमों को नहीं देखते जल की काई खाने वाले आकास में उरने वाले वन में रहने वाले अपनी स्त्री से प्रेम करने वाले दूसरों की स्त्री को त्यागने वाले दूसरों की बुरा आधी को हे बंदर छोडो मैं तुम्हारे पहले जन्म के वृतांत जानता हूँ यह बचन सुनकर वह बंदर उसको छोड़कर दूर बैठ गया और कहने लगा कि तुम मेरे पुर्व जन्म के वृतांत को कैसे जानते हो तुम अज्यानी पक्षी हो और मैं वन में घूमने वाला हूँ सारस कहने लगा कि मैं अपनी जाती की इस्मृती के बल से तुम्हारे पूर्व जनम का सब वृतान्त जानता हूँ तुम पूर्व जनम में विन्ध परवत के राजा थे और मैं तुम्हारे कुल का पूच पुरोहित था तुम राजा होकर अपनी प्रजा को पीरा दिया करते थे बिवेक हिन तुमने बहुत सा धन इकठा किया सोवानर प्रजा की पीरा रूपी अकनी की जुआला से तुम पहले ही तप चुके हो पहले तुम कुम्भी पाक नर्क में गिराए गए तुम्हारे सरीर को नर्क में तीन हजार वर्स बीद गए फिर नर्क से निकल कर भचे हुए पापो के कारण इस बंदर की योनी में आए और मुझको मारना चाहते हो पुर्व जनम में तुमने ब्रहमन के बाग से लूट कर बल पुर्वक फल खाये थे उसका यह भयंकर फल हुआ कि तुम वानर और वनवासी हुए प्रानी अवस्य में अपने किये हुए कर्मों को भोगता है इसको देबता भी नहीं हटा सकते इस प्रकार में सारस का जनम लेकर भी अज्ञान से मोहित नहीं हुआ इतनी कथा सुनकर वानर कहने लगा कि यदि ठीक ही जानते हो तो बताओ तुम बक्षी कैसे हुए सारस कहने लगा कि मेरी दुरगती का कारण भी सुनो तुमने नर्मदा नदी के किनारे पर सूरी ग्रहन के समय बहुत से ब्रहामनों के निमित सो ठेर अन के दांद किये थे मैंने पुरो हिताई के मदद से थोरा सा प्रहामनों को दिया और बाकि सब मैं आप हर ले गया इन प्रहामनों के द्रव्बे का अपहरन करने के पाप से मैं पहले काल सुत्र नरक में और फिर रक्त करदुम नरक में जहां पर बड़े बड़े कीरे थे और रक्त तथा पीब से भड़ा हुआ नाभी तक नीचे सिर और उपर पैर किये हुए पीब चाटता हुआ उस दुरगंध वाले नर्क में कीरो आदी से काटा जाकर तीन हजार वर्ष तक उस यातना को भोगता रहा मैं नर्क के दुख का वर्णन नहीं कर सकता फिर नर्क की यातना से मुक्त होकर यह सारस का जन्म पाया क्योंकि पूर्व जन्म में अपनी बहन के घर से कासे का वर्तन चुड़ाया था इसको मैंने एक जुआरी को दिया इसी से मैं सारस योनी में आया यह मेरी इस्तरी पिछले जन्म में ब्रहामनी थी इसने भी कासे की चोड़ी की थी इसी से यह मेरी इस्तरी और सारसी हुई यह सब मैंने तुम से कर्मफल कहा अब भविस्य की बात भी सुनो अब मैं तुम और यह मेरी इस्तरी भी हंस होंगे और काम रूप देश में सुख से निवास करेंगे फिर इसके पस्चात गौर योनी में और फिर जाकर दुरलव मनुस्य योनी को प्राप्त होंगे इसमें मनुस्य पाप और पुर्ण दोनों ही कर सकता है इस प्रकार सिव की माया से यह सारा जगत मोह को प्राप्त होता है ना केवल हम ही परन्तु इस संसार के सभी जीव प्रव्रिती मार्ग में फसकर अच्छे और बुरे कर्म करते हैं और उनका फल भोकते हैं इसलिए सप मनुस्य व्याक्र कीरे मकोरे सभी से कटंग रूपी मार्ग नहीं छूटता केवल वेदान्त जान्रे वाले योगी ही इस मार्ग से बच सकते हैं इसी कारण बरे बरे महत्मा भी कर्म फल को टाल नहीं सकते उपाई से तथा बुद्धी से कोई भी इसको नहीं बदल सकता और फिर भी ऐसा ही जन्म पाऊगे ऐसा विचार कर आनंद पुर्वक और धैरे धर कर विचरते हुए काल के प्रक्तिक्छा करो तब बानर ने कहा कि पहले जन्म में तुम्हारी पूजा करता था अब तुम मुझको प्रनाम करते हो तुम जाती के स्मरन से मेरे पुर्व जन के बृतांत को जानते हो आनंद पुर्वक्र हो तुम्हारा कल्यान हो तुम्हारे वचनों को सुनकर मैं मोह रहित होकर वन में विचरूंगा प्रेद कहने लगा कि हे पथिक मैंने नदी के तट पर बंदर और सारस का यह संबाद सुना तब मुझको बोथ हुआ और मोह तथ प्रेद कहने लगा कि हे पथिक मैं इस समय तुम्हारे पास जो यह गंगा जल है उसे मांगता हूं क्योंकि मैंने इसका बहुत कुछ महात्मे सुना है मैंने इस परवत पर गंगा जल का बड़ा अद्भुद आश्चरी देखा था इसलिए यह जल मांगता हूं मैं प्रेद अंधिकारी को यग कराकर ब्रम्ह राक्षस हो गया वह हमारे साथ आठ वर्स तक रहा उसके पुत्र ने उसकी अस्थियों को इकठा करके गंगा में कंखल स्थान में गिरवा दिया उसी समय वह राक्षस तो त्याग कर सद्गधी को प्रत्यक्ष देखा है इसलिए मैंने त स्थानों में बड़े बड़े दान लिये थे और उनका प्रास्चित नहीं किया था इसी से मैं हजारों वर्स तक इस प्रेत योनी जिसमें अन और जल मिलना आती दुरलभे दुख पा रहा हूं इस योनी में मुझको हजारों वर्स बीद गए इस समय जल देखकर मेरे प्रा स्थानों को त्याग करने की एक्षा नहीं करता देव घुति कहने लगे कि ऐसे उस प्रेत के वचन सुनकर वह बढ़ा मन बड़ा विश्मित हुआ और वह अपने मन में विचारने लगा कि संसार में पाप और पुन्य के फल अवस्य आ परते हैं देव दानब मनुस्य कीरे म मकोरे भी रोगों से पीरित होते हैं बाल तथा वृद्धों को मरन अंधा तथा कुबरापन एस्वारे दरिद्रता पांडित्य तथा मुर्कता सब कर्मों से ही होता है इस कर्म भूमी में जिन्होंने नयाई से धन इकठा किया वह धन्य है यह सुनकर प्रेत गदगद बान में बोला हे पथिक मैं जानता हूँ कि आप सरवग हैं आप मुझको जीवन का आधार जल इस प्रकार दो जैसे मेग चातक को देता है तब पथिक कहने लगा कि हे प्रेत मेरे माता पिता वरीगो छेतर में बैठे हैं मैं उन्हीं के लिए जल लाया हूँ अब बीच में तु वर्टू में यगो को इतना नहीं मानता जितना प्रान रक्षा को मानता हूँ इसलिए प्रेत को जल देकर त्रिप्त करके माता पिता के लिए फिर जल लाऊंगा लोमस जी कहने लगे कि इस प्रकार उस पथिक ने गंगा यमुना के संगम का जल उस प्रेत को दे दिया उस प्रिति पुर्वक जल को पिया उसी समय वह प्रेत सरीर को छोड़ कर दिव्य देह धारी हो गया किरल कहने लगा कि विंदु मात्र गंगत जल से वह प्रेत मुक्त हो गया हम समझते हैं कि ब्रह्मा जी भी इस जल के गुन का वर्नन नहीं कर सकते नहीं तो महादेव जी इस जल को मस्तक पर क्यों धारन करते हैं इस संसार में जो मनों से काया वाचा और मनसा के पापों से रंग गये हैं वह गंगा जल के बिना नहीं धुलते गंगा जल के सेवन से मुक्ति सदा सनमुख खड़ी रहती है जिसके जल को असपर्स करते ही प्रेत प्रेतत्व को छोड़ कर म प्राप्त होता है यदि संबंधी लोग गंगा जल से तरपन करे तो नर्क में रहने वाले पीतर लोग स्वर्ग में चले जाते हैं और स्वर्ग में रहते हुए ब्रहात्व को प्राप्त होते हैं गंगा जल के समान और कोई मुक्ति का साधन नहीं वह प्रेत वहां से चला और एक मास में जब माघ मास आया तो उसने सुने हुए प्रयाग महत्यम के अनुसार गंगा यमुना के संगम पर असनान करके पिसाच सरीर को धारन कर भक्ती पूर्वक नारायन की अस्तुती करता हुआ वह द्रविट देश का राजा गंधर्वों से सेवित उत्तम भिमान पर बैठकर इंद्रपूरी को गया सो हे द्वेज यह इतिहास पापों का जल्दी ही नास करता है इसमें धर्म का ग्यान होता है यह पूर्णे यस तथा किर्थी को बढ़ाने वाला है ग्यान तथा मोक्ष का देने वाला है तुम भी सत्गदी पाने के लिए प्रयाग चलो उहा पर स्राप से पैदा हुआ पिसाच पन सब नास को प्राप्त हो जाएगा इस प्रकार लोमस जी के मुख से अमरित में मधूर कथा को सुनकर मानों अमरित पीकर सब प्रसंद हुए और पाप रूपी समुद्र से पार हुए उन्हीं के साथ सब लोगों ने दच्छिन दिसा क प्रस्थान किया मामास महांत्यम का अंतिम अध्याई प्रारंभ वसिष्ट जी कहने लगे की है राजा दिलीप बहुत से जन समु सहित अच्छोन सरोबर में असनान करके सुख पुर्वक मोक्ष को प्राप्त हो गए तब लोमस जी कहने लगे कि संसार रूपी इस तीर्थ राजा को सब स्रधा पुर्वक देखो यहां पर 33 करोर देवता आकर आनंद पुर्वक रहते हैं यह अच्छे वट है जिनकी जड़े पाताव तक गई है और मारकंडे रिसी प्रलय के समय भगवान इसी अच्छे वट का आश्रे लेते हैं यही सिपजी की प्रिय भगवती भगीर थी है जिसकी सिध लोग सेवा करते हैं यह गंगा स्वर्ग के हेतु बताका है इसका जल पीकर मनुस्य मुक्त हो जाते हैं हे मुनी सभी प्रानी इस नदी को यमुना से मिली हुई पाते हैं इसका संगम बड़े पुनिस से प्राप्त होता है इसके असनान से चन्मम्रित्य रूपी दावा नल से कोई नहीं तपता परंतु ज्ञान प्राप्त करके मुक्त हो जाता है यहाँ पर असनान करने से सभी प्रानी विना ज्ञान के भी मुक्त हो जाते हैं इसलिए ब्रह्मा जी ने यहां पर यग करने की इच्छा की थी इसी संगम में भगवान विश्णु ने इस्त्री प्राप्ति की इक्छा से असनान करके लक्ष्मी जी को प्राप्त किया इहां पर त्रिसुल धारी सिपजी ने त्रिपूर दैते को मारा था और प्राचीन काल में उर्वसी स्वर्ग से गिडि थी तथा स्वर्ग पाने की इक्छा से इहां पर ही उसके असनान करने से नहुसु कुल के राजा ये यतीग ने वंस धर पुत्र प्राप्त किया यहाँ पर इंद्र ने प्राचीन काल में धन की एक्छा से असनान किया था और माया से कुवेर के सब धन को प्राप्त किया था प्राचीन काल में नारायन तथा नर ने हजारों वर्स तक प्रयाग में निराहार रखकर उत्तम धर्म किया था यहां से जैगास वियसन्यासी ने महादेव जी जैसी सक्तिवाले से विजय पाई थी तथा अनीमान आदी योग के अती दुरलफ एस्वरे प्राप्त किये थे इसी छेत्र में तपस्या करके श्री भरद्वाज सब्तरिशियो में सम्मलित हुए जिनोंने भी यहां असनान किया सब को स्वर्ग की प्राप्ती हुई इसलिए हमारे विचार से तम त्रिवेनी में असनान करो इस असनान से पहले किये हुए तुम्हारे सब पापनस्ट हो जा जिसे कि इस प्रकार के सत्य वचन सुनकर सभी त्रिवेनी में असनान करने लग गए और उसी असनान करने से सब की पिसाचता नस्ट हो गई स्राप से विमुक्त होकर उन्होंने अपना सरीर धारन कर लिया वेद निधी ने अपनी संतान को देखकर परसनचित होकर लोमस जी को संतुस्ट किया और कहा कि आपके अनुग्रह से ही स्राप से विमुक्त हुए अब आप इन वालकों के योग धर्म को कहिए लोमस जी ने कहा कि इस युवा कुमार ने वेदों का अध्यन समाप्त कर लिया है इसलिए इन कन्याओं के पृति पुर्वक कर कमलों को ग्रहन कर तब लोमस जी तथा अपने पिता जी की आग्या से इस प्रह्मपचारी ने पांचों कन्याओं से विवा किया इन कन्याओं के सब मनोरत पूर्ण हुए जिसके घर में लिखा हुआ यह महात में पूजा जाता है वहां नारायन ही पूजे जाते हैं पुसकर्तिर्थ में प्र जहन के अबसर पर इसके पाठ का दुगना फल मिलता है और मरने पर वैसनवपद को प्राप्त होता है इति माग मास महात्यम संपूर्ण बोलो विश्नु भगवान की जै लक्षमी नारायन की जै वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दे और ऐसे वीडियो लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अन कर ले जिससे मेरी अगली आने वाली वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो फिर मिलती हुमें आपसे नेक्स्ट वीडियो में जै श्री कृष्णा राधे राधे